साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, नेस यानी नेशनल अचीवमेंट सर्वे की हम सब तैयारी कर रहे हैं। उसी बीच में राज्य शिक्षा केंद्र से एक और महत्वपूर्ण पत्र जारी हुआ है बेसलाइन टेस्ट के आयोजन के संबंध में, और ये पत्र जारी हुआ है 6 सितंबर को और इसका क्रमांक है अड़तालीस बासठ। पत्र समस्त कलेक्टर्स को संबोधित करते हुए जारी हुआ है और विषय इसका है मूलभूत दक्षताओं का आकलन करने हेतु बेसलाइन टेस्ट आयोजन के संबंध में, और ये सत्र है 21-22। इसमें बहुत सारे संदर्भ पत्र लिखे हुए हैं। ये सारे पत्र हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप उसका भी अवलोकन कर सकते हैं, देख सकते हैं। पत्र में लिखा हुआ है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम की धारा 24 में उल्लेख किया गया है कि शाला स्तर पर इस प्रकार योजनाबद्ध प्रयास किए जाएं कि प्रत्येक बच्चा अपनी कक्षा के अनुरूप निर्धारित दक्षता व कौशल अर्जित कर सके, और इसीलिए शिक्षा की गुणवत्ता सुनिश्चित करने हेतु बेसलाइन टेस्ट एवं दक्षता उन्नयन कार्यक्रम में स्कूल शिक्षा विभाग के समस्त अधिकारी, जिला प्रशासन, शाला प्रबंध समिति एवं पालक की सक्रिय सहभागिता आवश्यक है। पत्र में आगे लिखा हुआ है कि यह आवश्यक है कि प्रत्येक बच्चा मूलभूत दक्षताओं को अर्जित कर सके। इस उद्देश्य से संदर्भित पत्रों के अनुसार दक्षता उन्नयन कार्यक्रम संचालित है। मूलभूत दक्षताओं जैसे भाषा में धारा प्रवाह पढ़ना, पढ़कर समझना व शुद्ध लेखन कर पाना तथा गणित में संख्याओं की समझ एवं गणित की संक्रियाओं में दक्षता प्राप्त करना दक्षता उन्नयन कार्यक्रम का प्रमुख उद्देश्य है। पत्र में आगे लिखा हुआ है कि प्रत्येक विद्यार्थी की आवश्यकता अनुरूप दक्षता उन्नयन हेतु प्रयास करने के पूर्व यह अत्यंत आवश्यक है कि भाषा में हिंदी, अंग्रेजी और गणित की दक्षताओं का सटीक आकलन किया जाए ताकि बच्चे के स्तर के अनुरूप कक्षा में अध्ययन अध्यापन प्रक्रिया प्रारंभ की जा सके। इस उद्देश्य को दृष्टिगत रखते हुए प्रदेश की शासकीय माध्यमिक शालाओं में कक्षा छः से आठ तक दर्ज और अध्ययनरत समस्त बच्चों का बेसलाइन टेस्ट आयोजित किया जाएगा, जिसके विस्तृत निर्देश निम्न अनुसार हैं और जो निर्देश दिए हैं वो भी हम आपको संक्षिप्त में पढ़कर सुना देते हैं। पहला निर्देश है, राज्य द्वारा उपलब्ध कराई गई बेसलाइन टेस्ट टूल्स प्रपत्रों व राज्य आकलन निर्देश के अनुसार दिनांक 9 से 11 सितंबर, जी हाँ, दिनांक 9 से 11 सितंबर की अवधि में कक्षा शिक्षक, विषय शिक्षक द्वारा सभी छात्रों का बेसलाइन टेस्ट किया जाए। शालाएं इस वर्ष विलंब से प्रारंभ होने के फलस्वरूप यदि कोई छात्र सितंबर 11 के बाद आना आरंभ करे तो उसका बेसलाइन टेस्ट सितंबर के तृतीय सप्ताह में किया जाए। और आगे जो निर्देश दिया है उसमें कुछ इस तरह से सामग्री का विवरण दिया हुआ है कि क्या-क्या आपको बेसलाइन टेस्ट सामग्री के रूप में प्राप्त होगा। सबसे पहला टूल मिलेंगे जिसमें आपको हिंदी, अंग्रेजी, गणित की बुनियादी दक्षताओं की जाँच के लिए होंगे। और इसके बाद दो तरह के मूल्यांकन प्रपत्र आपको मिलेंगे। पहला मूल्यांकन प्रपत्र होगा हिंदी और गणित का और दूसरा मूल्यांकन प्रपत्र होगा अंग्रेजी का। इसके बाद संकलन प्रपत्र भी आपको दो तरह के मिलेंगे। पहला संकलन प्रपत्र होगा हिंदी और गणित का और दूसरा संकलन प्रपत्र होगा अंग्रेजी का, और ये शाला बार एक एक प्रति आपको प्राप्त होगी। इसके बाद बेसलाइन टेस्ट विद्यार्थियों का स्तर आकलन संबंधी निर्देश भी आपको प्राप्त होंगे और ये भी शाला बार एक प्रति प्राप्त होगी। बिंदु क्रमांक तीन में निर्देश इस तरह से दिया हुआ है कि बेसलाइन टेस्ट सामग्री की प्रति शालाओं को उपलब्ध कराना, और इसमें लिखा हुआ है कि उक्त तालिका में उल्लेख अनुसार बेसलाइन टेस्ट संबंधी टूल, विद्यार्थी वार मूल्यांकन और संकलन प्रपत्र, स्तर आकलन निर्देश की एक एक प्रति समस्त शासकीय माध्यमिक शालाओं हेतु उपलब्ध कराई जाएगी। बिंदु क्रमांक चार में दिया हुआ है बेसलाइन टेस्ट की क्या प्रक्रिया होगी। इसमें देखते हैं, लिखा हुआ है कि rajyashikshakendra द्वारा उपलब्ध कराए गए टूल प्रपत्र व स्तर आकलन संबंधी निर्देशों के आधार पर कक्षा विषय शिक्षक द्वारा बेसलाइन टेस्ट संपादित कराया जाए। इसके लिए कक्षा विषय शिक्षक द्वारा निर्धारित स्तर आकलन निर्देश अनुसार एक एक विद्यार्थी को अपने पास बुलाकर टेस्ट संचालित किया जाएगा। लिखकर हल करने वाले प्रश्नों को बच्चों को अपनी कॉपी के पेज पर या कागज़ उपलब्ध कराकर हल कराया जाए। आकलन पश्चात प्रत्येक बच्चे के पेज को उसके पोर्टफोलियो में रिकॉर्ड के रूप में सुरक्षित रूप से संधारित किया जाएगा। बिंदु क्रमांक पाँच इस तरह से दिया हुआ है कि बेसलाइन टेस्ट संबंधी अभिलेख का संधारण, अकादमिक मॉनिटरिंग और ऑनलाइन सपोर्ट प्रदान करना, इसके संबंध में ये निर्देश दिया हुआ है। इसमें लिखा हुआ है शाला स्तर पर क्या होगा। शाला स्तर पर बेसलाइन टेस्ट संबंधी प्रत्येक कक्षा का बच्चे बार अभिलेख, शाला बार अभिलेख निर्धारित प्रपत्र में प्रधान अध्यापक के पास उपलब्ध रहे और बच्चे बार जानकारी कक्षा विषय शिक्षक के पास अनिवार्यता उपलब्ध रहे, ताकि दक्षता उन्नयन हेतु छात्रों के वर्तमान सीखने के स्तर के अनुसार दक्षता उन्नयन के प्रयास किए जा सकें। साथ ही मॉनिटरिंग के समय अधिकारियों के अवलोकन एवं पुनः परीक्षण हेतु कक्षावार, विषयवार दक्षता उन्नयन हेतु निर्धारित समूहवार अभिलेख उपलब्ध रहे। संकलित किए गए प्रपत्रों की डाटा एंट्री शाला प्रमुख कक्षा विषय शिक्षक द्वारा mshikshamitra ऐप में निर्देश अनुसार की जाएगी, जिसके निर्देश पृथक से जारी किए जा रहे हैं। जन शिक्षा केंद्र स्तर के लिए जो निर्देश दिए हैं पत्र में वो इस तरह से हैं कि जन शिक्षा केंद्र स्तर पर संबद्ध सभी प्राथमिक एवं माध्यमिक शालाओं के बेसलाइन टेस्ट के भरे हुए शालावार संकलन प्रपत्र की उपलब्धता रहे, जिससे प्रत्येक जनशिक्षक को उसके क्षेत्र अधिकार की शालाओं के अकादमिक स्तर की जानकारी उपलब्ध रहे एवं इस जानकारी के आधार पर ही कमज़ोर प्रदर्शन करने वाली शालाओं की मॉनिटरिंग एवं ऑन साइट सपोर्ट के अतिरिक्त प्रयास किए जाएं। बिंदु क्रमांक छः इस तरह से दिया हुआ है कि शिक्षक पालकों की बैठक में मूलभूत दक्षताओं की स्थिति साझा करना। शाला स्तर पर दिनांक 15 से 17 सितंबर के बीच आयोजित होने वाली शाला प्रबंध समिति शिक्षक पालक बैठक में प्रत्येक बच्चे का मूलभूत दक्षता स्तर पालकों के साथ साझा किया जाए और उन्हें शिक्षकों द्वारा किए जा रहे प्रयासों की जानकारी देते हुए उनसे बच्चों की नियमित उपस्थिति हेतु अनुरोध किया जाए। और अन्य निर्देश इस तरह से दिए हुए हैं कि बेसलाइन टेस्ट की अवधि में किसी भी शिक्षक का किसी भी तरह का अवकाश मान्य नहीं किया जाएगा। इस तरह से कुछ निर्देश दिए हुए हैं। आप इस पत्र को विस्तृत रूप से पढ़ने के लिए आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और एक बार अक्षरशः ध्यान से उसको पढ़ लीजिए। इसके बाद कुछ इस तरह से दक्षता की जांच के प्रपत्र भी इस पत्र के साथ संलग्न किए गए हैं। आप स्क्रीन पर देख ही रहे होंगे। ये हिंदी का है, ये गणित का इस तरह से दक्षता प्रपत्र, शालावार संकलन प्रपत्र है ये ये विद्यार्थीवार मूल्यांकन प्रपत्र है हिंदी और गणित के लिए, और ये वाला विद्यार्थीवार मूल्यांकन प्रपत्र है अंग्रेजी भाषा के लिए। इसके बाद शालावार संकलन प्रपत्र है, ये प्रपत्र हिंदी और गणित के लिए दिया गया है। शालावार संकलन प्रपत्र है जो अंग्रेजी भाषा के लिए दिया हुआ है। विद्यार्थियों के स्तर आकलन संबंधी निर्देश भी इसमें दिए गए हैं। इस तरह से आप इन निर्देशों को बहुत अच्छी तरह से, बहुत ध्यान से पढ़ लेंगे। इसमें एक एक निर्देश में एक एक बात बहुत साफ करके बहुत अच्छी तरह से लिखी हुई है। इस पत्र को हमने अपने वीडियो में रखा हुआ है, आप वहाँ से ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए और इसको पढ़ लीजिए। अब हम बात करते हैं इस और इस कार्य की डेटा एंट्री के लिए mshikshamitra पर ऑप्शन उपलब्ध कराया गया है और इसके लिए आपको अपडेट वर्जन यूज़ करना पड़ेगा 14.2.12। mshikshamitra का ये जो वर्जन है चौदह दशमलव दो दशमलव बारह, इसमें इस तरह से आप नीचे देख रहे हैं सैंपल बेसलाइन 21 का एक आइकॉन मिलेगा। इसको आपको एंटर करना पड़ेगा। डाटा एंट्री करने के लिए साइन अप करना पड़ेगा यूज़र नेम और पासवर्ड से, जो कि शिक्षक का यूज़र नेम और पासवर्ड होगा। इसके बाद डेटा एंट्री करने के लिए आपको अपनी शाला का डाइस कोड यहाँ पर टाइप करना होगा। डाइस कोड टाइप करने के बाद आपको किस कक्षा का सैंपल बेसलाइन एंटर करना है उसकी कक्षा यहाँ पे चुनना पड़ेगी। इसके बाद विषय चुनना पड़ेगा। विषय चुनने के बाद हेडमास्टर और शिक्षक जो भी कार्यवाहक पद है उसको आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद व्यक्तिगत जानकारी भरना पड़ेगी कि शिक्षक और शाला प्रभारी का नाम क्या है। व्यक्तिगत जानकारी में शिक्षक शाला प्रभारी की आईडी भरें, यूनिक आईडी हमें यहाँ एंटर करना है। इसके पश्चात चयनित विषय के अंतर्गत कक्षा में छात्रों की संख्या यहाँ पर भरनी है। जिस विषय का हम टेस्ट की जानकारी भर रहे हैं, जिस विषय को हमने पहले सेलेक्ट किया है, उसमें कुल कितने बच्चे अपीयर हो रहे हैं उसकी संख्या हमें यहाँ भरना है।
इसके बाद कुल छात्रों की संख्या में से जिनकी जांच हुई उनकी संख्या यहाँ भरना है। इसके बाद टेस्ट से संबंधित कुछ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, जैसे ये प्रश्न आया है, प्रश्न क्रमांक एक का सही उत्तर देने वाले विद्यार्थियों की संख्या, इस तरह से आपको आगे तक उत्तर देना है। इसके बाद 19 नंबर प्रश्न इसमें दिया हुआ है, प्रश्न क्रमांक 11 का सही उत्तर देने वाले विद्यार्थियों की संख्या, और इस तरह से आपको सारी जानकारी भरते जाना है। एक और क्वेश्चन हम आपको याद दिलाते हैं जिसमें लिखा है विद्यार्थियों की संख्या जिनके पास स्मार्टफोन की उपलब्धता है, उसकी संख्या आपको भरना है। इसके बाद विद्यार्थियों की संख्या जिनके पास टीवी की उपलब्धता है, उनकी संख्या हमें यहाँ भरना है। विद्यार्थियों जिनके पास रेडियो की उपलब्धता है, उनकी संख्या हमें यहाँ भरना है। विद्यार्थियों की संख्या जिनके पास स्मार्टफोन, टीवी अथवा रेडियो में से कोई भी डिजिटल संसाधन की उपलब्धता नहीं है, यहाँ पर हमें उसकी संख्या भरना है। इसके बाद विद्यार्थियों द्वारा पिछले अकादमिक सत्र में नियमित रूप से डिजिटल माध्यमों से शिक्षा प्राप्त की गई, उसकी संख्या भरना है और इसके बाद सबमिट आंसर पर क्लिक करके हमें इसको सबमिट कर देना है। तो ये तो था सैंपल बेसलाइन टेस्ट की mshikshamitra पे एंट्री हम कैसे करेंगे उसका एक छोटा सा डेमो था। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। कुछ भी मन में प्रश्न हो आप हमारे कमेंट बॉक्स पर एक बार ज़रूर पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.